नवश्कार मैं हूं सुकृती रोय और बोल स्काई में आप सभी का स्वागत है बहुत से लोगों ने अपनी जीवन श्राली को बदलने और आकार पाने के लिए बस एक साधन के रूप में चलना शुरू कर दिया है वजन कम करने के सबसे प्रभावी तरीकों में से एक वॉक करना होता है ये कासान उपाय है खासतोर पर उन लोगों के लिए जो अपने जीवन में काफी व्यस्त है साथी ये उन लोगों के लिए भी एक अच्छा विकल्प है जो जिन से बचना चाहते हैं वॉक करने से बहुत से स्वास्त लाब होते हैं बस हर दिन 30-35 मिनट के लिए वॉक करने से रदय का स्वास्त बहतर रहता है साथी हाथ, पैर, पाचन क्रिया और तनाव को भी दूर करने में मदद करता है इसे कैलरी भी बर्ण होती है हॉवर्ड युनिवरस्टी द्वारा किये गए अध्यनों के नुसार, 30 मिनट की ब्रिस्क वॉकिंग से लगभग 150 कैलरी बर्ण होती है जतना अधिक आप चलते हैं, उतना अधिक कैलरी बर्ण होती है जब आप नियमित रूप से शरीर की मासपेशों को मूव करते हैं, तो शरीर में जमी चर्बी सबसे पहले खत्म हो जाती है और ये बदले में वजन को भी नियंतुरत करती है वजन कम करने के लिए विशशग्यों का कहना है कि एक व्यक्ति को हर हफते कम से कम 150 मिनिट यानि की धाई घंटे तक चलने की जरूरत होती है ताकि अतरिक्त फैट बर्ण हो सके हाला कि कुछ अन्य तरीके हैं जिनसे आप तेजी से वजन कम कर सकते हैं चलने के बहुत से तरीके होते हैं जिससे आप वजन कम कर सकते हैं स्लिपर रोट्स और एकलाइंड पात जैसी सड़कों पर चलना आपको जल्दी फैट कम करने में मदद कर सकता है पिशे शग्यों के अनुसार ही एक कदम वजन घटाने के लिए बेहत फायदवन्द है क्योंकि ये शरीर को एक सपाट सतह पर चलने की तुल्ना में अधिक उर्जा का उपियोग करने के लिए पुश करता है एक भुभाग के विपरीत एक समतल सतह पर चलना भी नीरस हो सकता है और शरीर को धीमा करने के लिए मजबूर कर सकता है उपर की और चलना भी शरीर को चार्ज करता है और एक निश्रत गती बना रखने की तुल्ना में जब आप अपनी गती को बदलते हैं तो ये 20 प्रतिशत तक बढ़ा देता है फिलहाल इस वीडियो में इतना ही ऐसी ही कई अन्य जानकारियों के लिए बने रही है हमारे साथ